हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव अपने channel Nib-N-Nob में आपका स्वागत करता हूं। ये channel 10th, 11th और 12th class के मैथ्स सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा मोटो ही है Quality Education Sabka Adhikar। और अगर आप पूरा syllabus cover करना चाहते हैं तो आप मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके चैप्टर वाइज, क्लास वाइज सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब तो आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करें।
स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं तुम्हारा चैप्टर नंबर 5 ArithmeticProgression। तो हम पहले चैप्टर के नाम को समझने की कोशिश करते हैं, ArithmeticProgression। तो हम सबसे पहले प्रोग्रेशन को समझने की कोशिश करेंगे कि ये प्रोग्रेशन वर्ड क्या है। प्रोग्रेशन वर्ड बनाया गया है वर्ड प्रोग्रेस से, और तुम जानते ही हो कि प्रोग्रेस का मतलब क्या होता है। प्रोग्रेस का मतलब होता है बढ़ोतरी, किसी भी चीज में बढ़ोतरी। वो किस तरह से हम एग्जांपल ले सकते हैं। मान लो एक पर्सन है, पर्सन ए, वो रोज एक बुक पढ़ता है लेकिन ज्यादा नहीं पढ़ता। वो रोज कितने पेजेस पढ़ता है? 4 पेजेस रोज पढ़ लेता है। तो पहले दिन उसने 4 पेजेस पढ़े, अगले दिन जब उसने 4 पेजेस पढ़े तो वो पेज नंबर 8 पे पहुंच गया। जब अगले दिन फिर उसने 4 पेजेस पढ़े तो वो पेज नंबर 12 पे पहुंच गया। फिर उसने 4 पेजेस पढ़े तो वो पेज नंबर 16 पे पहुंच गया। और इस तरह से वो पेजेस को पढ़ता चला जा रहा है। तो जितने भी पेजेस होंगे एक दिन खत्म हो जाएंगे और उसके बाद वो अगली जो बुक है वो स्टार्ट कर देगा। तो इसको हम प्रोग्रेशन कहेंगे, ये बढ़ोतरी में प्रोग्रेशन चल रही है। अच्छा, एक और एग्जांपल लेते हैं। एक पर्सन है, मान लो पर्सन बी, उसको पॉकेट मनी मिलती है 1500 रुपीज, और वो क्या करता है, वो खर्च देता है पैसे कितने, rupees 100 in every 2 days. वो हर 2 दिन में 100 रुपए खर्च देता है। तो अगर मान लो उसको पहली तारीख को 1500 रुपए मिल गए, तो वो 2 तारीख तक, 2 तारीख तक उसके पास कितने रह जाएंगे? या अगर हम इस तरह स्टार्ट करें कि पहली तारीख को उसके पास 1500 रुपए थे, उसने पहले दो दिन सौ रुपए खर्चे तो हमारे पास तीन तारीख को कितने पैसे होंगे उसके पास? चौदह सौ रुपए। फिर पाँच तारीख को उसने फिर सौ रुपए खर्च दिए होंगे। ये पहली तारीख को पैसे हैं, ये तीसरी तारीख, फिर पांचवी तारीख को सौ रुपए और खर्चेगा तो तेरह सौ रुपए रह जाएँगे। फिर वो पाँच तारीख और छह तारीख को फिर सौ रुपए खर्च देगा तो सात तारीख को कितने हो जाएँगे? ये यहाँ मैं डेट्स लिख रहा हूँ मंथ्स की, और यहाँ मैं लिख रहा हूँ कि कितना उसके पास पैसा रह गया जेब में। तो फिर उसके पास रह जाएँगे बारह सौ और इस तरह से घटते जा रहे हैं। तो ये घटना भी एक तरह का प्रोग्रेशन है। तुम ये समझ सकते हो कि उसका खर्चा बढ़ता जा रहा है। प्रोग्रेस किस चीज की हो रही है? खर्चे की। तो उसके जेब में जो पैसा है वो कम होता चला जा रहा है। तो ये भी एक पैटर्न है। तो बेसिकली तुम इन दो एग्जाम्पल से देख देख सकते हो कि ये एक पैटर्न है जिसमें कि आगे क्या होना है हम ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं, पहले ही जान सकते हैं। अच्छा, और एग्जाम्पल लें, चलो एक आधा और एग्जाम्पल लेके देखते हैं। हमारे पास एक जो लैडर होती है, पौड़ी, बाँस की पौड़ी होती है जिसपे मजदूर काम करते हैं, रंग रोगन करते हैं घरों का या घर बनाते हैं। तो ये क्या है कि पहला जो स्टेप होता है वो होता है स्टार्टिंग से दो फीट की दूरी पे, उसके बाद हर एक स्टेप जो है वो डेढ़ फीट की दूरी पे होता है। तो यहाँ अब देखो, फिर ये डेढ़ फीट होगा, फिर ये डेढ़ फीट होगा, और इस तरह से ये आगे बढ़ती है पौड़ी। जितनी लंबी होगी डेढ़ डेढ़ फीट का स्टेप होता चला जाता है। तो पहला स्टेप कितने पे आया? दो फीट पे। तो दूसरा स्टेप जब आया तो कितना हो चुका था डिस्टेंस स्टार्टिंग से? साढ़े तीन फीट। फिर अगला स्टेप जब आया तो कितना डिस्टेंस हो चुका था? इसमें डेढ़ फीट और जोड़ दो, पाँच फीट। उसके बाद उससे अगला स्टेप जब आया यहाँ तक तो कितना डिस्टेंस हो चुका था? साढ़े छह फीट। तो इस तरह से देखो नंबर्स का सीक्वेंस कैसे बना, two, three and half, five, six and half and so on. अगर इससे अगला भी होता तो हम जानते हैं कि डेढ़ फीट और इसमें प्लस हो जाता तो आठ हो जाता, फिर साढ़े नौ फीट हो जाता, और इस तरह से डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है। तो ये भी एक सीक्वेंस है, ये डिस्टेंसेस में है, ये नंबर ऑफ पेजेस में थी, ये मनी में है। तो इस तरह से हमारे पास कई ऐसे हमारे लाइफ के सिचुएशंस हैं जिसमें कि हम इस तरह की सीक्वेंस का, इस तरह के पैटर्न को देखते हैं।
तो ऐसे पैटर्न को जिसमें कि एक खास नंबर या तो घट रहा है या एक खास नंबर बढ़ रहा है, ऐसे पैटर्न को, सीक्वेंसेस को हम कहते हैं प्रोग्रेशन। और ये खास तरीके का प्रोग्रेशन जो होता है, मतलब एक फिक्स नंबर, जैसे शुरुआत में 1500 थे तो इसमें 100-100 घटने शुरू हो गए, यहाँ शुरुआत में चार थे तो चार चार बढ़ने शुरू हो गए, यहाँ शुरुआत में दो थे और डेढ़ डेढ़ बढ़ना शुरू हो गया। तो ऐसे खास प्रोग्रेशन को, प्रोग्रेशन मतलब सीक्वेंस जिसमें नंबर्स या तो बढ़ रहे होते हैं या घट रहे होते हैं, ऐसे इस टाइप के खास प्रोग्रेशन को कहते हैं हम ArithmeticProgression, और शॉर्टकट में इसको ए पी लिखा जाता है। तो अगर हम जनरल बात करें कि हम, हमारे पास मान लो नंबर ए है और हमने क्या किया, आगे एक नंबर ए है और उसमें से हमने डी जो है वो माइनस करना शुरू कर देना है, तो अगला नंबर कैसे आएगा, यानी प्लस करना शुरू कर देना है, तो डी प्लस हो गया। इसके बाद अगला नंबर कैसे आएगा, हमारे पास ए प्लस डी तो था ही, प्लस डी और कर दिया। फिर अगला नंबर कैसे आएगा, A plus D plus D, दो डी तो प्लस हो चुके थे, तीसरा डी भी प्लस कर दिया और सो ऑन। देखो तुम्हें समझ में आएगा, ए जो है उसे टू मान लो और यहाँ पर ए की वैल्यू टू है और डी की वैल्यू है वन एंड हाफ। तो यहाँ पे इस नंबर से यहाँ पे कैसे पहुँचे, डेढ़ फीट प्लस हो गया था, हाइट बढ़ गई थी, तो A two plus one and half. फिर two plus one and half तो पहले ही था, उसमें डेढ़ फीट और बढ़ा तो यहाँ पहुँच गए। फिर A plus D plus D, A plus D plus D तो पहले ही था, इसमें डी और प्लस किया तो इस तरह से आगे बढ़ रहा है। तो इसको अगर हम एक और तरीके से भी लिख सकते हैं, ये तो ए है, ये ए प्लस डी है, ये कितना हो गया ए प्लस टू डी, ये कितना हो गया ए प्लस थ्री डी, और आगे A plus four D and so on. तो इस टाइप की सीक्वेंस को, पैटर्न को, नंबर्स के पैटर्न्स को हम ArithmeticProgression बोलते हैं। हर एक प्रोग्रेशन जो होगा वो ArithmeticProgression ही हो, ये भी जरूरी नहीं है। किसी भी प्रोग्रेशन का अगर हम कह रहे हैं कि ArithmeticProgression है तो उसमें एक बड़ी खास बात है, कोई भी दो नंबर ले लो, कोई भी दो नंबर, ये चाहे ये साथ के कोई भी दो कंजक्टिव टर्म्स कोई भी ले लो, यानी यहाँ पे अगर हम ये नंबर्स की बात करें तो ये टर्म्स हैं, पहली टर्म, दूसरी टर्म, तीसरी टर्म, तो ये पहली टर्म, ये दूसरी टर्म, ये तीसरी टर्म, ये चौथी टर्म, ये पांचवी टर्म। तो कोई भी दो कंजक्टिव टर्म्स, मतलब साथ की दो टर्म्स, उनका फर्क बराबर होगा। क्यों? क्योंकि आगे से आगे नंबर कैसे बने हैं, एक खास नंबर डी जुड़ने के बाद।
कैसे? एक एग्जांपल लें। चलो, हम ए को रख लेते हैं टेन और डी को रख लेते हैं टू। तो पहला, पहली टर्म आ गई दस, फिर हमने दो जोड़ देना है ए प्लस डी तो बारह, फिर दो जोड़ देना है आ गया चौदह, फिर दो जोड़ देना है आ गया सोलह, फिर दो जोड़ देना है, फिर दो जोड़ देना है और इस तरह चलता रहेगा। तो अब तुम ये देखो, इसमें दो का फर्क, इसमें दो का फर्क, इसमें दो का फर्क, इसमें दो का फर्क, तो हर दो कंसेक्यूटिव टर्म्स में, हर दो साथ की टर्म्स में कितना फर्क है? जितना हम प्लस करते चले जा रहे हैं डी। और ये डी क्यों रखा? फर्क का मतलब क्या होता है? हम मैथ में कहते हैं फर्क का मतलब होता है डिफरेंस। डिफरेंस डी से स्टार्ट होता है ना, तो हमने डी रख लिया। और ये हर पूरी सीक्वेंस जहां तक चलाते चले जाओगे ये फर्क सेम ही रहेगा, ये फर्क बदलेगा नहीं। ऐसे नहीं होगा कि यहां दो का फर्क है तो आगे पांच का फर्क भी आ सकता है, ऐसा नहीं होगा। तो इसलिए ये फर्क हर दो टर्म्स में कॉमन है। तो इसलिए जहां पे ए को तो हम कह देते हैं फर्स्ट टर्म, डी को कहते हैं कॉमन डिफरेंस। ये डिफरेंस कॉमन है, यानी हर दो टर्म्स में ये बराबर ही रहेगा। तो ऐसी सीक्वेंस को हम कहते हैं, ऐसी सीक्वेंस अगर नंबर्स की बना लें तो हम ArithmeticProgression कह देते हैं। अब तुम कहोगे कि फिर तो सारी की सारी ArithmeticProgression ही है। नहीं, हर प्रोग्रेशन ArithmeticProgression नहीं होती, हर सीक्वेंस नंबर्स की ऐसी ArithmeticProgression नहीं होती। जैसे एग्जांपल लें, देखो मैं बड़ी आसान सी एग्जांपल लेता हूं, two, four, eight, sixteen, thirty two and so on. यहां पे नंबर बढ़ रहे हैं, प्रोग्रेशन है ये भी, और हर नंबर कैसे बन रहा है, दो गुना होता चला जा रहा है। लेकिन देखो इनमें फर्क कितना है, दो का, इनमें फर्क चार का आ गया, इनमें फर्क आठ का आ गया, इनमें फर्क सोलह का आ गया, तो फर्क भी दुगना होता जा रहा है, यानी कि फर्क जो है वो बराबर नहीं रहा, ये बराबर नहीं है आपस में। ये बराबर ना होने करके ये एक एपी नहीं है, ये एपी नहीं है। और, और एग्जांपल लें, देखो मान लो हम टेन को डिवाइड करें थ्री से, तो आने वाले कोशेंट्स की हम सीक्वेंस बनाते हैं। थ्री थ्री द नाइन, एक रह गया, तो पहला कोशेंट आ गया थ्री। उसके बाद अगला कोशेंट कैसे आएगा, हमने पॉइंट लगाया, जीरो लगाया, थ्री थ्री द नाइन, फिर इधर वन आ गया, तो अगला कोशेंट आ गया थ्री पॉइंट थ्री। ऐसे ही दोबारा करेंगे तो थ्री पॉइंट थ्री थ्री आएगा, फिर थ्री पॉइंट थ्री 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 आएगा एंड सो ऑन।
इनमें भी ये भी जो एक ऐसी सीक्वेंस बनी है नंबरों की जो प्रोग्रेशन तो है, यानी कि नंबर चेंज हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, लेकिन ये नंबर बराबर नहीं है। इनमें फर्क कितना है? 0.3 का। इनमें कितना फर्क है? 0.03 का। इनमें कितना फर्क है? 0.003 का। तो इनमें भी जो फर्क है वो बराबर ना होने करके ये एपी नहीं है। तो हमने देखा स्टूडेंट्स के नंबरों की सीक्वेंस जो होती है वो काफी तरह से बनाई जा सकती है, लेकिन एक खास तरह से बनाई हुई सीक्वेंस को ही ArithmeticProgression कहेंगे। और वो खास तरीका क्या है कि एक नंबर फिक्स कर लिया और उसमें एक और खास नंबर हमेशा प्लस कर करके अगली टर्म्स बनानी, प्लस कर करके। तो ये जो डी है वो कौन कौन सा नंबर हो सकता है? वो कोई भी रियल नंबर हो सकता है, यानी कि वो जीरो भी हो सकता है। यानी कि अगर मैं कहूँ कि वन, उसमें फिर जीरो ऐड किया वन, फिर जीरो ऐड किया वन, फिर जीरो ऐड किया वन, ये भी एक एपी है क्योंकि इसमें डी जो है वो जीरो है। ये भी एक सीक्वेंस है म-, नंबरों की, लेकिन इसमें कोई फर्क नहीं है। लेकिन अगर तुम ये देखो कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि हर दो टर्म्स का फर्क बराबर, तो हर दो टर्म्स का फर्क जीरो है यानी कि बराबर है, तो ये भी एक ArithmeticProgression ही है नंबर्स का। तो I think ये तुम्हें समझ में आ गया होगा। बाकी जब हम एक्सरसाइज करेंगे तो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है एक्सरसाइज में। हम एक्सरसाइज 5.1 पे चलते हैं और फिर देखते हैं, हमें और अच्छे ढंग से समझ में आएगा कि ArithmeticProgression क्या होता है। तो स्टूडेंट्स ये है एक्सरसाइज 5.1 का पहला क्वेश्चन। अलग-अलग पार्ट्स हैं इसमें, तो हम पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं कि क्वेश्चन में क्या कहा गया है करने को। In each of the following situations does the list of numbers involved make an ArithmeticProgression and why. मतलब हर एक पार्ट में कुछ नंबर्स की लिस्ट बनेगी और वो लिस्ट क्या ArithmeticProgression बनाएगी या ArithmeticProgression नहीं बनेगा, ये हमें बताना है और उसका रीजन भी बताना है। वो नंबर कौन सा होगा वो हमें पार्ट में पता चलेगा। जैसे फर्स्ट पार्ट में हमें कहा गया द टैक्सी फेयर, नंबर क्या है टैक्सी फेयर, यानी टैक्सी का किराया। अगर हमने कोई टैक्सी हायर की, उसमें सफर कर रहे हैं, तो उसका जो किराए होंगे अलग-अलग टाइम्स पे वो हमारे नंबर्स होंगे जिनकी हमने लिस्ट बनानी है और ब-, देखना है कि अ-, ArithmeticProgression बनती है कि नहीं। The taxi fare after each kilometre, यानी हर एक किलोमीटर के बाद जो टैक्सी का किराया बढ़ेगा। जाहिर सी बात है स्टूडेंट्स कि जैसे जैसे हम टैक्सी में आगे जाएँगे और ज्यादा किलोमीटर्स cover करेंगे तो टैक्सी का किराया तो बढ़ेगा ही। तो हर किलोमीटर के बाद जो टैक्सी का किराया बनेगा, क्या वो जो नंबर्स बनेंगे किराए के वो ArithmeticProgression बनाएंगे तो जो सिचुएशन दी हुई है वो हम देख लेते हैं। व्हेन द फेयर इज, यानी फेयर का मतलब किराया, the fare is rupees 15 for the first kilometre and rupees 8 for each additional kilometre. तो हमें क्या कहा गया कि 15 रुपए तो पहले किलोमीटर के होंगे और उसके बाद हर एक किलोमीटर के बाद 8 रुपए बढ़ते चले जाएंगे, rupees 8 for each additional kilometre. तो देखें जरा, हम यहां सॉल्व करते हैं। हम पहला स्टेप, पहला पार्ट इस्तेमाल करते हैं कि taxi fare for first kilometre is equal to rupees 15, taxi fare for each additional kilometre rupees 8, हर एक नेक्स्ट किलोमीटर के लिए। तो आफ्टर फर्स्ट किलोमीटर किराया कितना हो जाएगा? Rupees 15। आफ्टर सेकंड किलोमीटर किराया कितना हो गया? इसमें 8 रुपए बढ़ गए, 23। फिर आफ्टर थर्ड किलोमीटर किराया कितना हो गया? फिर 8 रुपए बढ़ गए, तो 23 में 8 जोड़ो, कितना हो जाएगा? Rupees 31। आफ्टर फोर्थ किलोमीटर फिर किराए में कितना बढ़ेंगे? 8 रुपीज बढ़ेंगे, तो कितना हो जाएगा? 39 एंड सो ऑन। तो हमें 4 नंबर बहुत हैं देखने के लिए, बहुत होते हैं इतने। तो therefore list of numbers is 15, 23, 31, 39 and so on. इस तरह से नंबर बढ़ रहे हैं। तो इसमें जो पहली टर्म है वो 15 है, सेकंड टर्म 23, थर्ड टर्म 31, फोर्थ टर्म 39। तो यहां पे मैं ये चेक करूंगा। Now A two minus A one, second term में से फर्स्ट टर्म माइनस की, 23 माइनस 15 8, फिर A three minus A two, यानी थर्ड टर्म में से सेकंड टर्म माइनस की ये भी एट। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं? मैं हर दो साथ की टर्म्स को माइनस क्यों करता जा रहा हूं? क्योंकि स्टूडेंट्स मैंने अभी बताया था तुमको कि ArithmeticProgression क्या होता है। ArithmeticProgression होता है जब कोई भी दो टर्म्स का डिफरेंस बराबर हो, फर्क कोई भी दो टर्म्स का आपस में बराबर हो, साथ की दो टर्म्स का। तो मैं वही चेक कर रहा हूं कि क्या फर्क बराबर है, अब तक तो बराबर है। इसके बाद A four minus A three, यानी कि ए फोर कितना है thirty nine minus thirty one, ये भी एट। तो हम देख रहे हैं कि फर्क बराबर ही चला आ रहा है। तो सिंस, क्योंकि differences between every pair of consecutive terms are equal, क्योंकि हर दो साथ की टर्म्स का जो फर्क है वो बराबर है, hence this is an ArithmeticProgression। तुम एपी से डिनोट कर सकते। तो हमने देखा कि ये एक ArithmeticProgression बन गई। पहली सिचुएशन तो हमारी ArithmeticProgression बन गई। अब दूसरी सिचुएशन पे ध्यान देते हैं students. Second part, the amount of air present in a cylinder when a vacuum pump removes one fourth of the air remaining in the cylinder at a time. अब इसको समझने की कोशिश करो। एक बहुत बड़ा कोई सिलेंडर है जिसमें कुछ हवा भरी गई है और जब भी एक वैक्यूम पंप उस पर अप्लाई करते हैं वो बची हुई हवा का एक चौथाई निकाल देता है बाहर। तो हर एक बार वैक्यूम पंप जब जब हम अप्लाई करेंगे तो वन फोर्थ यानी एक चौथाई वॉल्यूम जो है, अ, हवा का वो बाहर निकल जाएगा। तो फिर वो नंबर्स क्या बनेंगे, वो वॉल्यूम्स के नंबर बनेंगे। पहली बार कंप्लीट वॉल्यूम होगा, फिर वन फोर्थ निकल जाएगा उतना आएगा, फिर वन फोर्थ निकल जाएगा उतना आएगा। तो इस तरह से हर बार वैक्यूम पंप अप्लाई करने पर जो नई अमाउंट ऑफ एयर यानी कि जितने, जितनी जो हवा है वो पंप, अ, इसमें अपने सिलेंडर में बच जाएगी, वो नंबर्स की हमने लिस्ट बनानी है। तो देखें जरा फिर, देखो मैं ऐसा करता हूं, इस पेज पे स्टार्ट करता हूं। पहले थोड़ा सा रफ वर्क कर लेते हैं। देखो अब हमें ये तो पता नहीं है कि वॉल्यूम कितना है पंप, उस सिलेंडर का, सिलेंडर का वॉल्यूम हमें पता नहीं है, तो हम वी मान सकते हैं। तो पहली बार जब पंप अप्लाई किया गया तो वो वन फोर्थ उसमें से एयर निकाल दी उसने, तो वन फोर्थ किसका, एक चौथाई इसी वॉल्यूम का। तो इसे कैलकुलेट करते हैं तो फोर एलसीएम आ गया, तो four V minus V upon four यानी कि थ्री वी बाय फोर। तो पहले स्टेप में तो वॉल्यूम वी था, एक बार जो पंप है जब वैक्यूम पंप को अप्लाई किया तो इतना वॉल्यूम रह गया। उसके बाद दोबारा जब हम पंप को अप्लाई करेंगे तो जो थ्री वी बाय फोर ये जो हमारे पास वॉल्यूम है इसमें से कितना माइनस हो जाएगा, वन फोर्थ ऑफ इसी का थ्री वी बाय फोर का। देखो यहां पे वॉल्यूम का वन फोर्थ माइनस, यहां भी वॉल्यूम जितना था उसका वन फोर्थ माइनस हो जाएगा। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, three V minus four minus three V upon sixteen. तो यहां सिक्सटीन एलसीएम आ गया, सिक्सटीन एलसीएम आ गया तो ये फोर यहां मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो twelve V minus three V यानी कि नाइन वी बाय सिक्सटीन। तो पहला, पहला नंबर ये, दूसरा नंबर ये, तीसरा नंबर ये, एक नंबर और फाइंड आउट कर लेते हैं स्टूडेंट्स। तो अब रह गया nine V by sixteen minus one by four, फिर से पंप अप्लाई हुआ तो इसी वॉल्यूम का एक चौथाई माइनस हो जाएगा। तो इसी वॉल्यूम का एक चौथाई कैसे निकालेंगे, इसी वॉल्यूम को वन बाय फोर से मल्टीप्लाई करके, तो nine V by sixteen minus nine V by sixty four, तो एलसीएम आ गया सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर एलसीएम आ गया तो यहाँ फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि सिक्सटीन फोर दा सिक्सटी फोर होता है, फोर से ये मल्टीप्लाई होगा तो आ जाएगा thirty six V minus nine V है, तो कितना आ जाएगा twenty seven V by sixty four. ये आ गई चौथी टर्म, टर्म हमारी। तो इस तरह से हमारे पास ये नंबर्स आ गए। अब रफ में ही पहले ऐसा करते हैं क्योंकि फेयर में तो एक क्वेश्चन हमने करना ही है, रफ में ही इनका डिफरेंस देखते हैं। V three V by four, फिर नाइन वी बाय सिक्सटीन, फिर twenty seven V by sixty four, इस तरह से नंबर आ रहे हैं। तो क्या ये ArithmeticProgression है? हमें कैसे पता चलेगा? हमें इस तरह पता चलेगा कि अगली टर्म में से पिछली टर्म माइनस कर दो, तो three V upon four minus V कितना होगा, देखें जरा, three V minus four V upon four, four LCM आ गया, यानी कि माइनस वी अपॉन फोर। तो ये है डिफरेंस पहली दो टर्म का। अब आगे अब नाइन we by sixteen में से three V upon four minus करके देखते हैं, तो एलसीएम कितना आ गया, सिक्सटीन। तो यहाँ तो नाइन वी ही रहा, माइनस यहाँ फोर से मल्टीप्लाई हो गया यानी ट्वेल्व वी, तो ये कितना हो गया nine V minus twelve V minus three V by sixteen. तो देखो स्टूडेंट्स, ये, ये डिफरेंस है अगली दो टर्म्स का, ये डिफरेंस है, और पहली दो टर्म्स का ये डिफरेंस है, तो डिफरेंस बदल गया, ये नंबर और ये नंबर बराबर तो है नहीं, तो ये एक एपी भी नहीं है। यही चीज अब हम फेयर में लिखकर देखते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड पार्ट, हम सबसे पहले क्या कहेंगे, let V be the volume of cylinder, volume of cylinder, volume of cylinder of filled air, मतलब स-, जो वॉल्यूम, अ, सिलेंडर में एयर का है जो कि भरी जा चुकी है, रिड्यूस्ड बाय वैक्यूम पंप कितना होगा, कितना है, is equal to one fourth of volume of air, यानी जितना वॉल्यूम एयर का सिलेंडर में है उसका एक चौथाई रिड्यूस कर देता है हमारा वैक्यूम पंप। ये हमें दे रखा गया है। तो फिर अब हम कैसे लिखें इसको, इसको हम लिखेंगे volume of air remaining after first step. पहली बार जब वैक्यूम, अ, पंप लगाया गया तो उसके बाद कितना वॉल्यूम बचेगा, V minus V by four, जो कि हमने कैलकुलेट किया हुआ है, वो आएगा थ्री वी बाय फोर। उसके बाद volume of air remaining after second step, दूसरी बार जब पंप लगाया गया तो वॉल्यूम कितना बचा, थ्री वी माइनस फोर तो पहले ही था, इसमें से माइनस कितना होगा, इसका वन फोर्थ, यानी three V by sixteen minus हो जाएगा। तो हम ये भी माइनस करके देख चुके हैं, आएगा नाइन वी बाय सिक्सटीन, इतना वॉल्यूम बचा। फिर volume of air remaining after third step. तीसरे स्टेप के बाद कितना वॉल्यूम बचा, नाइन वी बाय सिक्सटीन तो बचा हुआ था वॉल्यूम पिछले स्टेप पे, उसमें से माइनस कितना होगा, इसका वन फोर्थ यानी फोर से फिर डिवाइड कर दो इसको, nine we by sixty four. तो इसको हमने कैलकुलेट करके देखा है, ये आता है twenty seven V by sixty four. तो therefore list of numbers is v comma three V by four comma nine V by sixteen comma twenty seven by sixty four and so on. ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब हम डिफरेंस देखते हैं। तो now A two minus A one is equal to, A two में से ए वन माइनस किया यानी three we minus upon four, ये जो सेकंड टर्म थी इसमें से we minus किया तो आएगा माइनस वी बाय फोर, ये हम देख चुके हैं, मैं कैलकुलेट करके तुम्हें दिखा चुका हूं। फिर A three minus A two यानी तीसरी टर्म में से दूसरी टर्म माइनस की तो nine V by sixteen minus three V by four, ये कितना आएगा, ये भी मैं करके दिखा चुका हूं, minus three V by sixteen. तो सिंस, देखो अब मैं रीजन बताने जा रहा हूं कि ये ArithmeticProgression क्यों नहीं बनी। Since differences amongst the consecutive terms are not equal, क्योंकि जो फर्क हैं हर दो साथ वाली टर्म्स में वो बराबर नहीं है, यानी इन दो का फर्क और इन दो का फर्क बराबर नहीं है, फिर इन दो का फर्क और इन दो का फर्क बराबर नहीं आएगा, are not equal, hence this is not an AP, ये एक ArithmeticProgression नहीं बनी। तो ये तो था सेकंड पार्ट। अब ऐसा करते हैं, अब हम थर्ड पार्ट पे चलते हैं। ये है हमारा थर्ड पार्ट, देखो, और, अ, मैं थर्ड पार्ट शुरू करूं उससे पहले मैं तुम्हें एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं जो हर बार करता हूं कि वन टू फाइव रैंक, अ, रेटिंग जो है वो कमेंट्स में जाके स्टूडेंट्स मुझे इस वीडियो का की रेटिंग कर देना कमेंट्स में जाके, वन लोएस्ट फाइव हाईएस्ट, जैसा भी तुम्हें लगाओ। एक नंबर देना चाहते हो, दो नंबर देना चाहते हो, चार नंबर देना चाहते हो या पाँच नंबर देना चाहते हो, तुम कमेंट्स में जाके दे सकते हो। और अगर कोई तुम्हारा सजेशन हो मेरे लिए कि मैं तुम्हें ज़्यादा अच्छे तरह हेल्प कर सकूँ, वो भी तुम कमेंट्स में दे सकते हो। और अगर तुम पूरा syllabus cover करो तो बहुत अच्छा है। मेरे channel को अगर तुम सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट चेक करोगे तो प्लेलिस्ट में जाओगे तो तुम्हें पता चलेगा कि मैंने चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट बना के रखी हुई है हर एक क्लास की। तो वहाँ से तुम कोई भी चैप्टर cover कर सकते हो और इस तरह से पढ़ने पर, ऑनलाइन पढ़ने पर, यूट्यूब से पढ़ने पर तुम अपने parents को tuition से फ्री कर सकते हो। ये तुम्हारी tuition ही तो है। ये मैं एक एक क्वेश्चन इसी तरह करा रहा हूँ जैसे कि मैं tuition पढ़ाता हूँ, ताकि हर एक स्टूडेंट की मैं हेल्प कर सकूँ। तो अपने parents को tuition के बोझ से मुक्त कर दो और वो पैसे जो बच जाएँ वो अपने बैंक अकाउंट में संभाल के रखो, स्टूडेंट्स काम आएँगे। तो अब ऐसा करते हैं, हम सेकंड पार्ट देख ले, इसका थर्ड पार्ट देख लेते हैं। थर्ड पार्ट देखो, the cost of digging a well, digging मतलब खोदना, एक वेल यानी कि कुआँ, कुआँ खोदने की कॉस्ट, जो नंबर बनेंगे वो क्या होंगे, वो cost of digging the well होगी आफ्टर एवरी मीटर। क्योंकि देखो जैसे जैसे कुएँ की गहराई बढ़ती चली जाती है, मेहनत भी बढ़ती चली जाती है, तो पैसे भी बढ़ते चले जाते हैं। तो हर एक मीटर के बाद, यानी एक मीटर खोदा कुछ पैसे बने, फिर अगले मीटर पे कुछ और पैसे बनेंगे और इस तरह से पैसे बढ़ते रहेंगे कुआँ खोदने के। When it cost rupees one fifty for the first metre, यानी एक मीटर, पहला मीटर जब खोदते हैं नीचे आ, मिट्टी को, तो डेढ़ सौ रुपए लेता है लेबर वाला, and rises by rupees fifty, यानी कि और रुपीज फिफ्टी बढ़ जाते हैं फॉर ईच सबसीक्वेंट मीटर, और हर एक अगले मीटर पर पचास रुपए बढ़ते चले जाते हैं। इस तरह से ये क्वेश्चन है हमारा। तो ये तो बड़ा साफ तरीके से तुम्हें समझ में आ सकता है टैक्सी की तरह। देखो हम फिर रफ वर्क करके देखें तो एक वेल है जिसमें कि फर्स्ट मीटर जब खोदा तो रुपीज डेढ़ सौ लगे, उसके बाद जब टू मीटर की खुदाई हो चुकी थी तो 150 में प्लस फिफ्टी हो गए, यानी कि टू हंड्रेड रुपीज लगे। फिर तीन मीटर तक जब खोद दिया गया तो ये जो टू हंड्रेड रुपीज पहले बन गए थे इसमें फिफ्टी रुपीज और ऐड हो गए, यानी टू फिफ्टी रुपीज हो गए। और जब फोर मीटर खोद दिया तो ये जो टू फिफ्टी रुपीज तो पहले तीन मीटर में दे दिया था, फिफ्टी रुपीज और हेड हो गए तो थ्री हंड्रेड रुपीज बन गए। तो इस तरह से पैसे बढ़ते जा रहे हैं, यानी कि one fifty, two hundred, two fifty, three hundred and so on. तो ये नंबर्स अब एक ArithmeticProgression बना रहे हैं या नहीं बना रहे, ये देखने के लिए हम फर्क देखते हैं। इनमें फर्क कितना है पचास का, इनमें फर्क कितना है पचास का, इनमें फर्क कितना है पचास का। तो यानी कि डिफरेंस जो है वो कॉमन हो गया, यानी कि ये ArithmeticProgression बन गई। तो स्टूडेंट्स ये मैंने एक बड़ा ही शॉर्टकट में तुम्हें समझाया है, इसको प्रॉपरली तुम लिख सकते हो बहुत आसान से, आसानी से। कैसे? Cost of first metre, cost after two metres, cost after three metres, cost after four metres, इस तरह से लिस्ट ऑफ नंबर्स। और उसके बाद तुम now A two minus A one करके तुम फाइंड आउट करोगे तो फिफ्टी आएगा, और कहोगे फिर वैसे ही जैसे पिछले क्वेश्चन में फर्स्ट पार्ट में लिखवाया था उसी तरह तुम लिख दोगे कि कंसेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस बराबर है, इसलिए ये एपी है। तो इस तरह से आज हमने क्वेश्चन नंबर वन खत्म किया। जो फोर्थ पार्ट है वो तुम अपने आप देख सकते हो, वो एक एपी नहीं बनेगी, वो कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला लगा के तुम फाइंड आउट करोगे। तो आज इतना ही स्टूडेंट्स, बस इस बात का ध्यान रखना कि tuition से तुमने अपने parents को मुक्त करना है और वो पैसे बचाने हैं, और मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके सारे चैप्टर्स की प्लेलिस्ट को फॉलो करना है, और उसके बाद तुम देखना तुम्हारे बहुत अच्छे नंबर आएंगे। बोर्ड एग्जाम के हिसाब से ही मैं पढ़ा रहा हूं। तो आज का चैप्टर हम लेक्चर यहीं खत्म करते हैं। अगले लेक्चर तक best of luck and thank you for watching.